सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति सिंह, आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। अगले आधे घंटे में आपके पास होंगी तमाम अहम खबरें। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। आईएनएक्स मीडिया मामले में पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम पर गिरफ्तारी की तलवार। दिल्ली हाईकोर्ट से अग्रिम जमानत याचिका खारिज होने के बाद चिदम्बरम के घर पहुँची सीबीआई टीम। नोटिस के बाद भी सामने नहीं आए चिदम्बरम। सुप्रीम कोर्ट का मामले की तुरंत सुनवाई से इनकार, आज हो सकती है सुनवाई। जम्मू कश्मीर में प्रतिबंधों में और ढील के बाद हालात सामान्य। प्राथमिक स्कूलों में बेहतर उपस्थिति के बाद आज से खुल रहे हैं माध्यमिक स्कूल। ज्यादातर इलाकों में लैंडलाइन फोन सुविधा बहाल। जम्मू कश्मीर में प्रस्तावित केंद्र शासित प्रदेश की कार्यप्रणाली तय करने के लिए समिति गठित। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बातचीत में ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने कश्मीर पर भारतीय रुख का किया समर्थन। लंदन में भारतीय उच्चायोग के सामने हिंसा के मुद्दे पर बोरिस जॉनसन ने जताया खेद। उच्चायोग, उसके कर्मचारियों और विजिटर्स की सुरक्षा सुनिश्चित करने का दिया भरोसा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से बातचीत में अमेरिकी रक्षा मंत्री ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाने को बताया आंतरिक मामला। तीन बाल्टिक देशों की यात्रा के अंतिम चरण में एस्टोनिया पहुँचने पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का शानदार स्वागत। एस्टोनिया के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से मुलाकात में द्विपक्षीय संबंधों की मजबूती पर होगी चर्चा। भारत एस्टोनिया बिजनेस फोरम को संबोधित करने के अलावा भारतीय समुदाय से भी मुलाकात का कार्यक्रम। और विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में पीवी सिंधु और साइना नेहवाल आज से अपने अभियान की करेंगे शुरुआत। पुरुष एकल के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुँचे एच एस प्रणय और बी साई प्रणीत। प्रणय ने पाँच बार के विश्व चैंपियन चीन के लिन डेन को हराकर तीसरे दौर में बनाई जगह। आईएनएक्स मीडिया मामले में पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम पर शिकंजा कसता जा रहा है। दिल्ली हाईकोर्ट से अग्रिम जमानत याचिका खारिज किए जाने और सुप्रीम कोर्ट की तत्काल सुनवाई से इनकार के बाद उन पर गिरफ्तारी की तलवार लटकती नजर आ रही है। गिरफ्तारी से बचने के लिए पी चिदम्बरम ने शीर्ष अदालत में अपील की है। आज मामले की सुनवाई हो सकती है। उधर सीबीआई की टीम चिदम्बरम के घर पहुँची। अधिकारियों ने घर के बाहर नोटिस चिपकाकर उन्हें दो घंटे के भीतर पेश होने का निर्देश दिया था।
बावजूद इसके चिदम्बरम के बारे में अब तक कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। इससे पहले दिल्ली हाईकोर्ट ने आईएनएक्स मीडिया मामले में पी चिदम्बरम की अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी। हाईकोर्ट से अग्रिम जमानत याचिका खारिज होने के बाद पी चिदम्बरम के वकील कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत सुनवाई से इनकार कर दिया। आईएनएक्स मीडिया मामले में सीबीआई ने 15 मई 2017 को प्राथमिकी दर्ज की थी, जबकि प्रवर्तन निदेशालय ने इससे जुड़े धन शोधन के मामले में पिछले साल मामला दर्ज किया था। वरिष्ठ कांग्रेस नेता की भूमिका 3500 करोड़ रुपए के एयरसेल मैक्सिस सौदे और 305 करोड़ रुपए के आईएनएक्स मीडिया मामले की जांच के दौरान जांच एजेंसियों की नजर में आई थी। जम्मू कश्मीर में हालात तेजी से सामान्य हो रहे हैं और इसी क्रम में सरकार ने प्राइमरी स्कूलों को फिर खोलने के बाद आज से घाटी में सभी माध्यमिक स्कूलों को फिर खोलने का फैसला किया है। प्राइमरी स्कूलों को खोले जाने के बाद स्थानीय लोगों और बच्चों में काफी उत्साह देखने को मिला था, जिसके बाद माध्यमिक स्कूलों को खोलने का फैसला लिया गया। घाटी में सभी माध्यमिक स्कूल आज से खुल रहे हैं। वहीं राज्य के ज्यादातर इलाकों में लैंडलाइन सुविधा बहाल कर दी गई है। राज्य की छियानवे हजार लैंडलाइन टेलीफोन में से तिहत्तर हजार टेलीफोन ठीक तरह से काम कर रहे हैं। इस बीच जम्मू कश्मीर प्रशासन ने कल तीन अलग-अलग समितियों का गठन किया, जो प्रस्तावित जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के कामकाज की औपचारिकताएं तय करेंगी। साथ ही तीनों समितियां वित्तीय मामलों और कर्मचारियों के मुद्दे से भी निपटेंगी। सरकार ने राज्यपाल के सलाहकार की अध्यक्षता में 12 सदस्यीय एक समिति गठित की है, जो प्रस्तावित जम्मू कश्मीर केंद्र शासित क्षेत्र के कामकाज की औपचारिकताएं तय करेगी। एक अन्य आदेश में सरकार ने वित्त विभाग के वित्तीय आयुक्त की अध्यक्षता में 5 सदस्यीय समिति गठित की है, जो प्रस्तावित जम्मू कश्मीर केंद्र शासित क्षेत्र और लद्दाख केंद्र शासित क्षेत्र के वित्तीय मामलों से निपटेगी। एक अन्य आदेश में सरकार ने गृह विभाग के प्रधान सचिव की अध्यक्षता में 6 सदस्यीय समिति गठित की है, जो प्रस्तावित जम्मू कश्मीर केंद्र शासित क्षेत्र और लद्दाख केंद्र शासित क्षेत्र के कर्मचारियों से जुड़े मामलों से निपटेगी। 5 अगस्त को जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त कर दिया गया था और राज्य को 2 केंद्र शासित क्षेत्रों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन से टेलीफोन पर बात की। इस दौरान प्रधानमंत्री ने लंदन में भारतीय मिशन के बाहर स्वतंत्रता दिवस समारोह में भाग ले रहे भारतीयों के साथ हिंसा का मुद्दा उठाया।
प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने घटना के लिए खेद जताया और भरोसा दिया कि भारतीय उच्चायोग उसके कर्मचारी और आगंतुकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हर संभव कदम उठाए जाएँगे। बातचीत के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आतंकवाद की तरफ भी ब्रिटिश प्रधानमंत्री का ध्यान आकर्षित किया, जिसने भारत और यूरोप समेत दुनिया के सभी हिस्सों को अपनी चपेट में लिया है। उन्होंने कट्टरपंथ, हिंसा और असहिष्णुता को खतरे को दूर करने के लिए प्रभावी कदमों की आवश्यकता पर भी बल दिया। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने जॉनसन को प्रधानमंत्री चुने जाने पर बधाई दी और कहा कि वो उनके साथ मिलकर भारत और ब्रिटेन के सामरिक संबंधों को मजबूत करना चाहते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अमेरिकी रक्षा मंत्री मार्क एस्पर से टेलीफोन पर बात की। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि अनुच्छेद 370 भारत का अंदरूनी मामला है और इसे जम्मू कश्मीर में विकास सुनिश्चित करने के इरादे से खत्म किया गया है। अमेरिकी रक्षा मंत्री ने भारत के रुख का समर्थन करते हुए आगे आने वाले दिनों में रणनीतिक संबंधों को और मजबूत करने की इच्छा जताई। साथ ही आशा व्यक्त की कि जम्मू कश्मीर का मामला भारत और पाकिस्तान को द्विपक्षीय बातचीत से ही हल किया जाना चाहिए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि सेना के आधुनिकीकरण में आने वाली सभी दिक्कतों को चरणबद्ध तरीके से दूर किया जाएगा। वायुसेना के आधुनिकीकरण और रक्षा में स्वदेशी उत्पादन को बढ़ावा देने से जुड़े सेमिनार में उन्होंने कहा कि सरकारी इकाइयों की टेस्ट फैसिलिटी को जल्द ही निजी रक्षा क्षेत्र के इस्तेमाल में भी मंजूरी दी जाएगी। राजनाथ सिंह ने बालाकोट एयर स्ट्राइक के जरिए वायुसेना की उच्च क्षमता का जिक्र भी किया।
भारतीय वायुसेना के आधुनिकीकरण के विषय पर हुए सेमिनार में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने देश की एयरफोर्स की प्रोफेशनल क्षमता की तारीफ की और कहा कि मेक इन इंडिया के तहत निजी क्षेत्र को रक्षा के स्वदेशीकरण के लिए बढ़ावा दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि सरकारी इकाइयों की टेस्ट फैसिलिटी को निजी रक्षा क्षेत्र को उपलब्ध कराने के प्रस्ताव को मंजूरी दी जाएगी और जल्द ही इसका औपचारिक सरकारी आदेश जारी होगा।
Easy access to these test facilities to the private sector will go a long way in helping the industry meet the best quality standards required for defense equi- equipment manufacturing.
इस दौरान air chief marshal BS Dhanoa ने कहा कि एयरफोर्स काफी पुराने हो चुके मिग विमान उड़ा रही है, जिसे स्वदेशी तकनीक से अभी तक बेहतर बनाकर रखा गया है। उन्होंने कहा कि रक्षा क्षेत्र से जुड़े साजो सामान के लिए विदेशों पर निर्भरता में काफी वक्त जाया हो जाता है।
If there is no war, we cannot wait for indigenous technology to replace, uh, replace obsolete war fighting equipment.
Neither will it be prudent to import every defense equipment from abroad. So what are we doing? We are replacing our high-end obsolete weapons with indigenously developed ones.
Seminar में शामिल कई वक्ताओं ने कहा कि कलपुर्जों से लेकर तकनीक के मामले में भारत की विदेशी रक्षा कंपनियों पर अभी भी बड़ी निर्भरता है।
We have been progressing large number of indigenization and as a result to direct the industry to meet our tasks.
कुछ जानकारों का मानना है कि सरकार को स्वदेशी कंपनियों के उत्पादों पर ज्यादा भरोसा करना चाहिए।
In these symposiums, technology, complex equipment.
एनी प्लेटफॉर्म, चाहे वो आर्मी का हो, नेवी का हो, एयरफोर्स का हो, हम एज ए प्राइवेट सेक्टर हमारे देश की तीनों सेनाओं को पूरी तरह से सपोर्ट करने के लिए जो एफर्ट लगेगा, जिसके साथ टाई अप करना पड़ेगा, वो टेक्नोलॉजी जो देश को चाहिए वो देश में ला करके देश में बनाने के लिए प्रतिबद्ध है।
मेक इन इंडिया के तहत रक्षा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने लघु, सूक्ष्म एवं मध्यम उद्योगों को भी बढ़ावा देने की नीति बनाई है, जिसका मकसद
Jai Hind.
Thank you very much, sir, for your invigorating words.
रक्षा उपकरणों और सैन्य साजो सामान की उपलब्धता को बनाए रखना है।
As the Chief of the Air Staff just mentioned.
सरकार का सबसे ज्यादा जोर सेना के तीनों अंगों के आधुनिकीकरण और उसमें स्वदेशी उत्पादों को बढ़ाने को लेकर है। यही वजह है कि मेक इन इंडिया प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था। लेकिन विदेशी इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर यानी जिन्हें OEM कहा जाता है, उनकी ओर से टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और MRO यानी कि मेंटेनेंस, रिपेयरिंग और ओवरहॉल, उनमें होने वाली दिक्कतों से इसमें सबसे ज़्यादा बाधा पहुंच रही है। और हाल में ही अब सरकार ने यह तय किया है कि इसके सिलसिले में और ज़्यादा भी छूट दी जाएगी। दिल्ली में कैमरामैन एम एस सुरेश के साथ पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
और अब बात करेंगे उपराष्ट्रपति के तीन बाल्टिक देशों के दौरे से जुड़ी खबरों की। बाल्टिक देशों की यात्रा के तीसरे और आखिरी चरण में एस्टोनिया पहुंचने पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का भव्य स्वागत किया गया। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू आज यहां औपचारिक स्वागत किया जाएगा। एस्टोनिया के राष्ट्रपति के साथ प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता भी होगी, जिसके बाद दोनों देशों के बीच अहम करार पर हस्ताक्षर होने की उम्मीद है। दोनों देशों की ओर से प्रेस स्टेटमेंट भी जारी किया जाएगा। उपराष्ट्रपति का एस्टोनिया के प्रधानमंत्री जूरी रातस से भी मुलाकात का कार्यक्रम है। उपराष्ट्रपति Venkaiah Naidu Bharat Estonia business forum को भी संबोधित करेंगे। उपराष्ट्रपति यहां भारतीय समुदाय की तरफ से आयोजित कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। और इससे पहले तीन बाल्टिक देशों की यात्रा के दूसरे चरण के तहत लातविया में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भारत लातविया बिजनेस फोरम को संबोधित किया। अपने संबोधन में उपराष्ट्रपति ने नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में ज्यादा ध्यान देने पर जोर दिया और कहा कि भारत आने वाले सालों में नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में निवेश को बढ़ावा देगा।
Bharat Latvia business forum को संबोधित करते हुए उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने द्विपक्षीय व्यापार और आर्थिक सहयोग को नई ऊंचाइयों तक ले जाने का आह्वान किया। ये पहला मौका था जब भारत के शीर्ष नेतृत्व ने दोनों देशों के बिजनेस फोरम को संबोधित किया। इस मौके पर दोनों देशों के बीच आर्थिक साझेदारी को बढ़ावा देने के लिए एसोचैम, भारतीय उद्योग परिसंघ और लातविया के chamber of commerce and industry के बीच समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर भी किए गए।
This forum is intended to encourage our business to explore opportunities in both the markets. I would also like to congratulate Latvian Chamber of Commerce and Industry and ASSOCHAM for taking up initiative to sign the Memorandum of Understanding to enhance cooperation between the two chambers. I am sure this MOU will go a long way in strengthening our bilateral trade and investments. I wish to thank all the business and industry champions who have all gathered here. I thank you all for participating in this day-long meaningful dialogue.
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भारत को दुनिया की सबसे तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था बताते हुए देश में हुए आर्थिक सुधारों का जिक्र किया।
India today is among the fastest growing large economies of the world with low inflation. Literally, it's one point and odd. And uh, highest foreign investments, controlled fiscal deficit, growing foreign exchange reserve, and reforms in business and finance sectors. We are all we, we are at present US dollar 2.7 trillion economy, and by the year 2024 and 25, it is expected to be a US dollar 5 trillion economy.
वहीं लातविया के राष्ट्रपति ने IT, जैव तकनीक समेत कई क्षेत्रों में दोनों देशों के बीच सहयोग बढ़ाने पर जोर दिया। भारत लातविया बिजनेस फोरम की बैठक में शामिल लोगों ने उम्मीद जताई कि इससे दोनों देशों के बीच व्यापारिक रिश्तों को और बेहतर बनाने में मदद मिलेगी।
It's very uh, good business opportunities. We have we see a lot of business potential and a lot of opportunities in the Indian market. We are technology partners and we see that uh, technologies.
Which is helping screen movies, Bollywood movies and uh, various South Indian movies here. And the mayor of uh, Latvia has given all the support and they are coordinating with us to build this bilateral part.
Bharat और लातविया एक मधुर और मैत्रीपूर्ण संबंध के साथ स्वतंत्रता और लोकतांत्रिक मूल्यों को भी साझा करते हैं। हाल के दिनों में लातविया यूरोजोन के सबसे तेजी से बढ़ते सदस्यों में से एक के रूप में उभरा है। लातविया से राजकमल राव, Rajya Sabha TV.
और भारत और लातविया ने कल वैश्विक साझेदारी की समीक्षा की और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर बेहद करीबी सहयोग को भविष्य में जारी रखने पर सहमति जाहिर की। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और लातविया के राष्ट्रपति एगिल्स लेविट्स के बीच राजधानी रीगा में प्रतिनिधिमंडल स्तर की बातचीत के बाद दोनों नेताओं ने मीडिया को भी संबोधित किया। उपराष्ट्रपति ने कहा कि जनसंपर्क भारत लातविया की साझेदारी का एक महत्वपूर्ण स्तंभ था और दोनों देश सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ाने के लिए सहयोग का विस्तार करेंगे। दोनों नेताओं ने भारत और लातविया के बीच वैश्विक सहयोग जारी रखने के लिए प्रतिबद्धता को दोहराते हुए साझा बयान दिया, जिसमें आतंक और चोरी जैसे मामले शामिल हैं। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने यह भी कहा कि भारत और लातविया आतंकवाद और समुद्री डकैती के खिलाफ वैश्विक लड़ाई में एक साथ खड़े हैं।
I also highlighted the dangers posed by terrorism, saying that terror is the enemy of humanity. It has no religion, it has no any, it, it has no regional connotation also. It's spreading across, and we must all come together to curb terror of any kind for universal peace and progress. In talks with the President Levits, we both committed ourselves to take our relations to a higher level with a special focus on culture, education, and economic partnership. I also held discussions with the Pres- Prime Minister Krišjānis Kariņš on ways to enhance bilateral relations and to boost trade and investment cooperation. We agreed that there are immense opportunities to enhance trade, business, and investment ties in sectors such as pharma, automotives, textile, petro products, food processing and agriculture, dairy, transport and logistics, ICT, education and startups.
उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने रीगा में लातविया के राष्ट्रीय संग्रहालय का दौरा किया और लातविया के इतिहास के संरक्षण के लिए क्यूरेटरों के प्रयासों की सराहना की। वो संग्रहालय में सभी हॉल में गए जहां लातविया के प्रदर्शनों और स्वतंत्रता के लिए उनके संघर्षों के कालक्रम को प्रदर्शित किया गया है। संग्रहालय में लातविया की सेंचुरी नाम की एक प्रदर्शनी भी लगाई गई जो 100 साल के लातविया के इतिहास को दिखाती है। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि लातवियाई सरकार द्वारा किया गया कार्य प्रेरणादायक है और लातवियाई लोगों के अपने इतिहास के बारे में परिचित कराया जाना चाहिए।
Our visit to the National Museum of History is very, very inspiring, telling the story of the struggle that, uh, the Latvian people has to undergo all these years and the way they fought for their freedom and also they fought for regaining their freedom again. That has really been shown in a wonderful manner. I and my delegation were very much impressed by the presentation in that museum.
Latvia दौरे पर गए उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने राष्ट्रीय लातविया पुस्तकालय में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। इस मौके पर उन्होंने महात्मा गांधी के योगदान को याद किया।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने दोनों देशों के लोगों को संपर्क बढ़ाने पर जोर दिया।
Our people have deep interest in each other's culture. It is my proud privilege to unveil the bust of Mahatma Gandhi, the father of Indian nation, today at your prestigious National Library, which is also called the Castle of Light. This year, we are celebrating 150th birth anniversary of Mahatma Gandhi. The message of non-violence and peaceful coexistence given by Gandhiji is eternal and universal and highly relevant for today's conflict-prone world.
जाम्बिया के राष्ट्रपति एडगर छागवा लुंगू भारत दौरे पर हैं। राष्ट्रपति भवन में उनका औपचारिक स्वागत किया गया। वो तीन दिन के भारत दौरे पर हैं। जाम्बिया के राष्ट्रपति के साथ आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की द्विपक्षीय वार्ता होगी और इस दौरान दोनों देशों के बीच संबंधों की मजबूती पर चर्चा होगी। वहीं भारत और नेपाल के बीच रिश्तों को मजबूत करने के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर आज नेपाल की यात्रा पर जाएँगे। काठमांडू में 21 और 22 अगस्त को भारत नेपाल संयुक्त आयोग की बैठक होगी। विदेश मंत्री एस जयशंकर और नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावाली आयोग की बैठक की संयुक्त अध्यक्षता करेंगे। बातचीत के मुद्दों में दोनों देशों के बीच यातायात, आर्थिक सहयोग, व्यापार, पनबिजली और जल संसाधन सहित रणनीतिक मुद्दों पर भी चर्चा होगी। विदेश मंत्री एस जयशंकर नेपाल की राष्ट्रपति विद्यादेवी भंडारी और प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली से भी मुलाकात करेंगे। विदेश मंत्री बनने के बाद एस जयशंकर की ये पहली नेपाल यात्रा है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक विदेश मंत्री के रूप में एस जयशंकर पड़ोस के अन्य देशों में भी जा रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने असम में राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर यानी एनआरसी के अंतिम प्रकाशन से संबंधित मुद्दों की समीक्षा की। इस बैठक के बाद गृह मंत्रालय ने कहा कि एनआरसी में नाम न आने वालों को मौका दिया जाएगा। समीक्षा बैठक में असम के मुख्यमंत्री, केंद्रीय गृह सचिव, असम के मुख्य सचिव समेत कई अधिकारी मौजूद रहे। सुप्रीम कोर्ट ने 31 अगस्त तक असम में नेशनल सिटीजन रजिस्टर का काम पूरा करने का आदेश दिया है। पिछले साल जारी एनआरसी ड्राफ्ट में 40 लाख लोग बाहर हुए थे। ये वो लोग थे जो उस वक्त अपनी नागरिकता से जुड़े सबूत नहीं पेश कर सके थे। उन्हें बाद में एनआरसी लिस्ट में नाम शामिल करने के लिए दस्तावेज पेश करने का मौका मिल चुका है। सभी की निगाहें अब अंतिम रूप से प्रकाशित होने जा रहे नेशनल सिटीजन रजिस्टर के आंकड़ों पर टिकी हैं।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एक उच्च स्तरीय बैठक में सूखे, भूस्खलन, ओलावृष्टि और चक्रवाती तूफान से प्रभावित तीन राज्यों को 4,432 करोड़ रुपए की सहायता मंजूर की है। समिति ने यह राशि राष्ट्रीय आपदा मोचन बल की निधि से जारी की है। इसमें से तीन हजार तीन सौ अड़तीस दशमलव दो दो करोड़ रुपए चक्रवाती तूफान फोनी से प्रभावित ओडिशा, सूखे से प्रभावित कर्नाटक के लिए एक हजार उनतीस दशमलव तीन नौ करोड़ और ओलावृष्टि और हिमस्खलन से प्रभावित हिमाचल प्रदेश के लिए चौसठ दशमलव चार नौ करोड़ रुपए के जारी किए जाएंगे। ओडिशा के मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मदद के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया है। वहीं केंद्र ने बाढ़ प्रभावित 11 राज्यों में हुए नुकसान के आकलन के लिए अंतर मंत्रालयी केंद्रीय टीमों का गठन किया है। ये निर्णय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में आयोजित एक उच्च स्तरीय बैठक में लिया गया। अमित शाह ने वरिष्ठ अधिकारियों को बाढ़ प्रभावित सभी राज्यों में हर संभव उपाय करने के भी निर्देश दिए। ये टीमें असम, मेघालय, त्रिपुरा, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल का दौरा करेंगी। साथ ही ये टीमें बाढ़ से हुए नुकसान का आकलन करेंगी। देश के उत्तरी हिस्सों में कई राज्य बाढ़ की चपेट में हैं। भारी बारिश, भूस्खलन और बाढ़ की वजह से हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब और हरियाणा में अब तक 42 लोगों की मौत हो चुकी है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने विधानसभा के सूचित किया कि सड़कों और पानी के पाइपों के क्षतिग्रस्त होने से राज्य को 625 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार युद्ध स्तर पर सड़कों को दुरुस्त करने और पानी और बिजली की आपूर्ति बहाल करने का काम कर रही है। उन्होंने कहा कि बारिश के चलते 1000 से ज्यादा सड़कों, कई पुलों, पीडब्ल्यूडी संपत्तियों और पानी के पाइपों को क्षति पहुंची है। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले के मोरी ब्लॉक में बादल फटने और भूस्खलन से मची तबाही के बाद प्रभावित क्षेत्रों में राहत और बचाव कार्य में तेजी आई। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करके स्थिति का जायजा लिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि 70 किलोमीटर के क्षेत्र में कुल इक्यावन गांव इससे प्रभावित हुए हैं, जिसमें करीब 130 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। उत्तर प्रदेश में पांच मंत्रियों के इस्तीफों को मंजूर कर लिया गया है। इनमें स्वतंत्र देव सिंह का नाम शामिल है। बीजेपी में एक व्यक्ति एक पद के सिद्धांत को देखते हुए स्वतंत्र देव सिंह ने इस्तीफा दिया है। वो प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष बनाए गए थे, जिसके बाद उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दिया। योगी मंत्रिमंडल में सैंतालीस मंत्री थे, जिनमें से तीन रीता बहुगुणा जोशी, डॉक्टर एसपी सिंह बघेल और सत्यदेव पचौरी सांसद निर्वाचित होने के बाद मंत्री पद से इस्तीफा दे चुके हैं। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार आज अपना पहला कैबिनेट विस्तार भी करने वाली है।
मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता बाबूलाल गौर का निधन हो गया है। वो नवासी साल के थे। वो पिछले कुछ समय से बीमार चल रहे थे। मंगलवार शाम उनकी तबीयत और गंभीर हो गई थी। ब्लड प्रेशर कम होने के साथ पल्स रेट भी गिर गया था। वो पिछले चौदह दिनों से भोपाल के नर्मदा अस्पताल में भर्ती थे और वेंटिलेटर सपोर्ट पर थे और यहीं उन्होंने आज सुबह अंतिम सांस ली। बाबूलाल गौर के निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके शोक जताया है। प्रधानमंत्री ने लिखा है कि बाबूलाल गौर जी का लंबा राजनीतिक जीवन जनता जनार्दन की सेवा में समर्पित था। मंत्री और मुख्यमंत्री के रूप में मध्य प्रदेश के विकास के लिए किए गए उनके कार्य हमेशा याद रखे जाएँगे। बाबूलाल गौर जी के निधन से गहरा दुख हुआ। ईश्वर शोक संतप्त परिवार को दुख की इस घड़ी में धैर्य और संबल प्रदान करे। खेल की दुनिया से अहम खबर है, बी साई प्रणीत और एच एस प्रणय विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुँच गए हैं। वहीं महिला एकल में पीवी सिंधु और साइना नेहवाल आज अपने अभियान की शुरुआत करेंगी। पीवी सिंधु का मुकाबला चीनी ताइपे की पा यू पो से होगा। साइना की भिड़ंत नीदरलैंड्स के सोराय डेविच एचबर्गन से होगी। किदाम्बी श्रीकांत का मुकाबला इसराइल के मिशा जिल्बरमैन से होगा। प्रणॉय ने चीन के खिलाड़ी लिन डेन को 21-11, 13-21, 21-7 से हराया। साई प्रणीत ने दक्षिण कोरिया के ली डोंग क्यून को 21-16, 21-15 से मात दी। बात खास शख्सियत की। शहनाई के बादशाह भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की आज पुण्यतिथि है। 1916 में उनका जन्म बिहार के डुमराव में हुआ था, लेकिन वो सारी जिंदगी बनारस में रहे। पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत रत्न जैसे अलंकारों और पुरस्कारों से सम्मानित बिस्मिल्लाह खां का संगीत दिल की गहराई तक उतर जाने वाला और अमर है। बिस्मिल्लाह खां ने वो मुकाम बनाया कि शहनाई का नाम आते ही उनका नाम सबसे पहले आता है। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। ब्रेक के बाद आप देख सकते हैं ब्रेकफास्ट न्यूज़। नमस्कार।